आप सभी का मेरे वीडियो पे स्वागत है और अपने इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कैसे आप अपने ही मोबाइल से अपना SHG यानी स्वयं सहायता समूह चेक कर सकते हैं कि वो ऑनलाइन चढ़ा है या नहीं चढ़ा है। एनआरएलएम साइट पर आपका जो है समूह वो चढ़ा दिया गया है कि नहीं चढ़ा दिया गया है, ये आप चेक कर सकते हैं। और आप मोबाइल पे सर्च करके ये भी देख सकते हैं कि समूह में सभी मेंबरों के नाम चढ़े हैं, ठीक चढ़े हैं। आप अपने समूह की आईडी भी जो है वो चेक कर सकते हैं, लेकिन कैसे, चलिए मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आप अपने मोबाइल पे क्रोम पर जाएंगे। क्रोम पर जाने के बाद आप सर्च बार में यहाँ पे SHG और ग्रुप ये इस तरह से लिखेंगे तो आपका जो है SHG जब ग्रुप आप जो है इस पर लिख देंगे SHG group, और फिर उसके बाद आप इसको सर्च करेंगे। सर्च करने के लिए आपको नीचे जो है वो आपका जो है ये आप एरो बना हुआ है और इस पे जो है आप क्लिक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे पेज खुल गया और इसमें बहुत सारे जो साइट दिखा रहे हैं, पर इस पे सब पे जो है आपको मिल जाएगा। आप अगर इस पे जाएंगे तो भी आपको डिटेल मिलेगी, इस पे जाएंगे तो भी डिटेल मिलेगी, लेकिन मैं जो है वो इस पे जो है आपको सजेस्ट करूँगी आप ये वाली जो है साइट पर जाइए, ये वाली साइट पर आपको जाना है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए देखते हैं, इस पर क्लिक करके हम लोग इस पर क्लिक करेंगे तो पेज ये खुल जाएगा। उसके बाद आपके पास जब पेज खुलेगा तो आपको यहाँ कुछ नहीं भरना है, इससे कुछ भी मतलब नहीं है। आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना, नीचे जाएंगे तो जो भी आपका स्टेट पड़ता है यानी कि राज्य, तो आपको स्टेट पे जाना है, यानी कि ये स्टेट नेम यहाँ पे दे रखे हैं और ये टोटल SHG, एक राज्य में कितने SHG चल रहे हैं वो, और ये यहाँ पे आपको जो है आगे कंटेंट दिखाएंगे, एससी के कितने, एसटी के कितने, माइनॉरिटी कितने, अदर कितने, टोटल मेंबर, ये सब लिखा है। लेकिन आप अपनी स्टेट सेलेक्ट कीजिए कि आपकी क्या स्टेट है। मान लीजिए आपकी स्टेट है उत्तर प्रदेश, तो आप उत्तर प्रदेश पर ऐसे क्लिक करेंगे। जब उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर ये पेज खुल जाएगा और पेज खुलने के बाद आपको यहाँ से कोई मतलब नहीं है। आप फिर यहाँ पे देखेंगे कि ये डिस्ट्रिक्ट नेम है, तो ये सारे डिस्ट्रिक्ट नेम हैं, आप इसमें से अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कीजिए। तो मान लीजिए कि आपके डिस्ट्रिक्ट जो है वो खीरी है, तो आप खीरी पे जो है वो क्लिक करेंगे। जब खीरी पे क्लिक करा तो आपके सामने फिर ये खुल जाता है पेज। अब यहाँ पे ब्लॉक नेम बता रहा है, तो आपका ब्लॉक नेम जो भी हो वो आप डाल लीजिए। चलिए मान लीजिए हम लोग देखते हैं कि हमारा ब्लॉक लखीमपुर है, जिसका जो ब्लॉक हो अपना ब्लॉक पे क्लिक करें। अगर आपको पेज आपके नाम यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहे हैं, मान लीजिए यहाँ पे नाम नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो देखिए सब में जो है वो पेज होगा। नीचे ये वन टू थ्री ऐसे करके लिखे होते जितने पेज होते हैं, आपका इसमें नहीं है तो आप ऐसे दो नंबर पे क्लिक कीजिए, दूसरे आ जाएंगे नाम। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। तो अब मुझे लखीमपुर पे आना, लखीमपुर पे क्लिक करेंगे लखीमपुर पे क्लिक करेंगे तो आपकी ग्राम पंचायत जो है वो पूछेगा। ये ग्राम पंचायत के सब नाम दिए हैं, तो आपकी जो भी ग्राम पंचायत हो उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। चलिए मान लीजिए कि आ, हमारी जो ग्राम पंचायत है वो बन ये है बंसताली, तो बंसताली नौ नंबर पे इसको ऐसे क्लिक करेंगे तो आपके village का नाम आ जाएगा, यानी कि वो ग्राम पंचायत थी कि कहीं कहीं पे एक ग्राम पंचायत में एक ही गांव है, कहीं कहीं पे एक ग्राम पंचायत में दो गांव हैं, कहीं कहीं पे एक ग्राम पंचायत में तीन गांव हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है उस बंसताली में तीन गांव हैं। पहला तो बंसताली, दूसरा पट्टीपुरवा और तीसरा है सोंथपुर सोंथपुर। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बंसताली में जो है बंसताली में जो गांव है तो इसके अंदर जो है आपके total SSG total SSG कितने चल रहे हैं, पाँच, यानी पाँच स्वयं सहायता समूह बंसताली में बने हुए हैं। और पट्टीपुरवा में आपके जो है वो एक स्वयं सहायता समूह बना हुआ है और सोंथपुर में आपका एक भी स्वयं सहायता समूह नहीं बना है, जीरो, वहाँ अभी तक नहीं बने हैं। अब आगे देखते हैं जो बंसताली में टोटल समूह पाँच हैं SHG, वहाँ पे आपका एससी के जो हैं अड़तालीस लोग हैं, यानी पाँच समूह में अगर दस हैं या बारह हैं, जितने भी एक एक समूह में लोग हैं टोटल मिला के एससी के अड़तालीस हैं। और ये जो आपका दूसरा गांव है यहाँ पे एक समूह बना हुआ है, तो यहाँ पे एससी का कोई नहीं है और नीचे समूह बना ही नहीं था। इनमें एसटी का कोई नहीं है, माइनॉरिटी का कोई नहीं है। और इसमें अदर का जो है बंसताली में वो अदर का आपके हैं आठ और दूसरे वाले में उन्नीस हैं। और टोटल आपके बंसताली में छप्पन मेंबर हैं और दूसरे वाले में उन्नीस गांव में है। तीन गांव में इतना आपका है। इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। चलिए मानते हैं कि जैसे आपका जो है बंसताली, आपके गांव ग्राम पंचायत का नाम बंसताली था और उसके ग्राम पंचायत बंसताली में तीन गांव हैं, बंसताली, पट्टीपुरवा, सोंथपुर। इसमें कितने स्वयं सहायता समूह चल रहे हैं उनके नाम है और उसमें मेंबर किस किस कास्ट के हैं वो संख्या लिखी हुई है, मैंने आपको दिखा दिया। तो अब देखिए इस ग्राम पंचायत में टोटल आपके छः स्वयं सहायता समूह चल रहे हैं और एसटी के अड़तालीस है, बाकी आगे जो है अदर के सत्ताईस है, टोटल मेंबर जो है वो पचहत्तर हैं। तो इस तरह से आपका है। अब आप ये देखेंगे कि अगर आप बंसताली गांव से हैं तो बंसताली गांव पे क्लिक करेंगे और नीचे जाएंगे, देखेंगे बंसताली में कौन-कौन से जो पांच समूह चल रहे हैं वो समूह के नाम क्या हैं। तो देखिए बंसताली में जो पांच समूह चल रहे हैं उसमें से पहला है गंगा प्रेरणा, दूसरा है गुलाब प्रेरणा, तीसरा है लक्ष्मी महिला और चौथा है संतोषी प्रेरणा, पांचवा है सीता प्रेरणा और फिर है शक्ति महिला। ये छः हो गए।
आपके ग्रुप नेम। आ, उसके बाद जो है SHG की टाइप लिखी हुई है कि किस टाइप का न्यू है, यानी कि नए बने हुए हैं। इसमें मेंबर की कास्ट के हिसाब से लिखा है, एससी के इसमें गंगा प्रेरणा में एससी के नौ हैं, गुलाब में दस हैं, लक्ष्मी में ज़ीरो, अभी इनका जो है मेंबर के नाम नहीं चढ़े होंगे इसलिए यहाँ पे ज़ीरो दिखा रहा है। और इस संतोषी में आठ हैं, सीता में प्रेरणा में दस हैं, शक्ति में ग्यारह हैं। और इसके बाद जो है माइनॉरिटी में इनमें कोई नहीं है, एसटी में कोई नहीं है, अदर में इसमें तीन चार एक, टोटल बारह दस और फिर जीरो यहाँ दिखा रहा क्योंकि इनके कोई नाम अभी चढ़े नहीं हैं। बारह ग्यारह ग्यारह इस तरह से मेंबर दिखा रहे हैं। अगर आपका समूह जो है उसका नाम गंगा प्रेरणा है तो आप अपने समूह पर क्लिक करिए। जब आप अपने समूह पर क्लिक करेंगे, देखिए SHG इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिखाने लगा। SSG information, state name किस राज्य में है, उत्तर प्रदेश, डिस्ट्रिक्ट नेम खीरी में, ब्लॉक नेम लखीमपुर में, जीपी, जीपी का मतलब होता है ग्राम पंचायत विलेज नेम, तो ग्राम पंचायत का बंसताली नाम है, गांव का भी नाम बंसताली है। Name of S S self help group यानी गंगा प्रेरणा इसका नाम है। सेल्फ हेल्प ग्रुप आईडी देखिए ध्यान से और नोट कर लीजिएगा इसको, अभी मैं आपको पूरी आईडी दिखाऊंगी। SHG टाइप है न्यू और प्रमोटेड बाय एनआरएलएम यानी कि एनआरएलएम के द्वारा ये आपका बनवाया गया है। डेट ऑफ इंफॉर्मेशन सबसे इम्पॉर्टेंट है, रजिस्टर पे लिख लीजिएगा। डेट ऑफ फॉर्मेशन कब बना बनाया गया आपका समूह, कितनी तारीख को, कितनी दिनांक को आपका समूह बना था, तो ये ग्यारह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को आपका समूह बनाया गया। कब बनाया गया? ग्यारह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को आपका समूह बनाया गया। समूह की आईडी, तो देखिए समूह की आईडी आपको ये लिखी हुई है, सेल्फ हेल्प ग्रुप आईडी दो हज़ार उन्नीस slash U P slash K H slash L P U R slash three seven seven zero nine seven, ये भी नोट करके रख लीजिए। तो जिसका भी जैसा समूह है वो अपना इस तरह से चेक कर सकता है। अब नीचे देखते हैं क्या है, यहाँ पे बैंक डिटेल दी हुई है, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये भी आप जो है इसको नोट करके रख लीजिए। बैंक का नाम है Aryavart bank, saving bank account number available है, उनको पासबुक मिल चुकी है। Bank branch name L R P road Lakhimpur, यानी बैंक की जो ब्रांच है वो कहाँ पर है इसका पता दिया हुआ है। ओपनिंग डेट यानी आपका ओपनिंग डेट ऑफ अकाउंट, खाता कब खुला था, तो चार बारह दो हज़ार बीस को ये समूह का खाता खुला था, ये डेट दी हुई है। तो काफ़ी इम्पॉर्टेंट नॉलेज है ये आपके लिए और आपको ये पता होनी चाहिए, आप इसको नोट करके रख लीजिए। उसके बाद इस इस जो आपने ये जो आपका गंगा प्रेरणा समूह आपने अपना खोला है मान लीजिए, तो इसमें आपके जितने मेंबर हैं उनका डिटेल यहाँ पे दे रखा है। जैसे गुड्डी देवी, सुनील कुमार, जुगरा, जगदीश, सावित्री, राम विकास, फूलजरा, रामू, शिवकली, राम राम प्रेमचंद, सुमन, संदीप, चित्रा देवी, चेतराम, सुशीला देवी, रमेश कुमार, इस तरह से पूरे मेंबरों के नाम दिए होंगे। वो उनका जेंडर दिया है कि वो फीमेल है यानी कि महिला है, और सोशल कैटेगरी यानी एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं, क्या ये सब लिखा होगा। रिलीजन यानी कि उनका धर्म क्या है, वो हिंदू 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 लिखा हुआ है। और इनकी कैटेगरी क्या है, तो ये पुअर यानी गरीब हैं। तो इस तरह से आपका ये डिटेल आपका जो है निकल के आएगा, तो आप इसको देख सकते हैं। तो ये पूरी जो है मैंने आपको बता दी कि किस तरह से आपको जो है ये देखना है। चलिए इसके बाद जो है एक आपका और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जितने भी आपके ये मेंबर होते हैं इनकी भी आईडी होती है। तो आप इनका भी आईडी जो होती है कोड, वो वेबसाइट में आपको बताऊंगी कि कैसे मेंबर के जो आईडी कोड है वो आपको नोट करने हैं। जिस तरह से आपके ग्रुप की आईडी कोड है जो मैंने अभी आपको बताई है ऊपर, ये ग्रुप की आईडी कोड जिस तरह से बताई है उस तरह से आपके सारे जितने मेंबर हैं आपके समूह में उनकी सबकी भी आईडी कोड होते हैं, एक एक सबके होते हैं आईडी कोड, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो आपको जानना हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपने पूरा वीडियो देखा है और समझा है। अगर आपको नहीं समझ आया तो वीडियो को फिर से दोबारा से आप देख सकते हैं, बार-बार देख के समझ सकते हैं। और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल से जुड़ें ताकि आपको बहुत सी इंपॉर्टेंट जानकारी मिलती रहे। समूह के बारे में अगर आपके कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मैं उनका उत्तर देने की पूरी कोशिश करूँगी। और जो भी मेरे चैनल पर जुड़े हैं उनका धन्यवाद। जो नए हैं तो कृपया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको समूह से जुड़ी हुई बहुत सी महत्वपूर्ण जानकारियों को मिस ना करें और सभी नोटिफिकेशन मेरे वीडियो की आपको मिलती रहे। धन्यवाद।